रोज़ाना ज्ञानवर्धक चीज़ों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।
नमस्कार दोस्तों, जय माता दी। स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों 18 दिसंबर शनिवार को मार्गशीर्ष माह की पूर्णिमा तिथि पड़ रही है। जी हाँ, वैसे तो प्रत्येक पूर्णिमा और अमावस्या की तिथि का अपना ही एक महत्व होता है, परंतु मार्गशीर्ष पूर्णिमा का हिंदू सनातन धर्म में बहुत ही ज़्यादा खास महत्व माना जाता है। और हो भी क्यों ना, क्योंकि दोस्तों यह पूर्णिमा की तिथि साल की अंतिम पूर्णिमा कहलाती है। साथ ही साथ दोस्तों ऐसा माना जाता है कि मार्गशीर्ष पूर्णिमा मनुष्य को पूर्ण मुक्ति भी दिलाती है, इसीलिए इस पूर्णिमा को शास्त्रों में मोक्षदायिनी पूर्णिमा भी कहा जाता है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि मार्गशीर्ष पूर्णिमा के दिन स्नान, दान और ध्यान का बहुत ही ज़्यादा महत्व होता है तथा इस दिन किए गए दान, स्नान और ध्यान का बत्तीस गुणा अधिक फल मनुष्य को प्राप्त होता है। मार्गशीर्ष पूर्णिमा के दिन यदि मनुष्य सच्चे मन से भगवान श्री हरि विष्णु और माता लक्ष्मी जी का पूजन करता है तो उसके लिए मोक्ष के द्वार स्वतः ही खुल जाते हैं, क्योंकि पूर्णिमा की रात चंद्रमा अपनी सोलह कलाओं से परिपूर्ण होता है। इसीलिए इस दिन उपवास रखने से कुंडली में चंद्रमा की स्थिति में सुधार होता है और मानसिक तनाव, उथल-पुथल की ज़िंदगी से छुटकारा भी मिलता है। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस वर्ष मार्गशीर्ष पूर्णिमा 18 दिसंबर यानी कि शनिवार को पड़ रही है। हिंदू पंचांग के अनुसार 18 दिसंबर दिन शनिवार को सुबह सात बजकर चौबीस मिनट से पूर्णिमा तिथि आरंभ हो जाएगी और अगले दिन रविवार को सुबह दस बजकर पाँच मिनट पर पूर्णिमा तिथि समाप्त होगी। दोस्तों, यदि आप इस दिन का लाभ उठाना चाहती हैं तो मार्गशीर्ष पूर्णिमा के दिन सुबह जल्दी उठकर भगवान विष्णु का मन ही मन आप ध्यान करें और व्रत का संकल्प लें। वही स्नान के दौरान आप स्नान के जल में थोड़ा गंगा जल और तुलसी के पत्ते डालने के बाद जल को माथे से लगाकर ईश्वर का ध्यान करें और उन्हें प्रणाम करें और तत्पश्चात स्नान करें। पूजा स्थल पर चौकी आदि रखकर श्री हरि विष्णु के साथ साथ में माता लक्ष्मी जी की तस्वीर आदि स्थापित करें और फिर रोली, चंदन, फूल, फल, प्रसाद, अक्षत, धूप, दीप आदि के साथ उनका पूजन करें। और दोस्तों, इसके बाद ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः, ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः मंत्र का उच्चारण करते हुए कम से कम एक माला यानी कि 108 बार आहुति दें और हवन संपन्न होने के पश्चात ईश्वर का ध्यान करें। साथ ही साथ भगवान से अपनी गलतियों और भूलों के लिए क्षमा प्रार्थना करें। इसके बाद अपनी जो भी इच्छा और मनोकामना हो उसे भगवान विष्णु के सामने कहें। भगवान विष्णु अपने भक्तों की सभी इच्छाओं को पूर्ण करते हैं। दोस्तों, खास बात यह है कि यह पूर्णिमा शनिवार के दिन पड़ रही है और जैसा कि आप जानते हैं कि शनिवार भगवान शनिदेव जी का प्रिय दिन कहलाता है। ऐसे में दोस्तों, इसे शनिवारी पूर्णिमा का नाम भी दिया जा रहा है। साथ ही साथ दोस्तों, इस बार Margashirsha Purnima के दिन अत्यंत ही शुभ साध्य योग लग रहा है। जी हाँ, माना जाता है कि इस योग में किए गए प्रयासों से सफलता ज़रूर मिलती है। साध्य योग में कोई भी शुभ कार्य करना या नए कार्य की शुरुआत करना हमेशा शुभ माना जाता है। पूर्णिमा की तिथि और साध्य योग का संयोग और भी शुभ माना जाता है। बता दें कि पूर्णिमा के दिन साध्य योग सुबह नौ बजकर तेरह मिनट तक है। इसके बाद शुभ योग प्रारंभ हो जाएगा। बता दें कि शुभ योग भी अपने नाम के अनुरूप मंगलकारी योग में गिना जाता है। ऐसे में दोस्तों, शनिवार का दिन साल की अंतिम पूर्णिमा का पड़ना और शुभ और साध्य योग का बनना, यह सारे ही दुर्लभ संयोग एक बड़ा महासंयोग बना रही हैं, जो कि कुछ राशि वालों के लिए अत्यंत ही शुभ और फलदायी रहने वाली हैं। आज इस वीडियो में हम आपको इन्हीं भाग्यशाली राशियों के बारे में बताएंगे। तो आपसे अनुरोध है कि वीडियो को आप बिल्कुल भी मिस ना करें और इसे अंत तक ज़रूर देखें। साथ ही साथ वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में सच्चे दिल से जय माँ लक्ष्मी भी ज़रूर लिख दें। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, आपको हम बताना चाहेंगे कि इन राशि वाले लोगों के अब भाग्य के द्वार खुलने वाले हैं। जी हाँ, बताना चाहेंगे कि इस दौरान व्यापार में इन्हें काफ़ी अधिक धन लाभ प्राप्त होगा। ये लोग अब बहुत ही लकी साबित होने वाले हैं। इनके जीवन में अब खुशियां ही खुशियां इन्हें देखने को मिलेंगी। किसी भी कार्य में इनके रुकावट नहीं होगी। पारिवारिक संबंध में इनकी मजबूती आएगी।
बुजुर्गों से आशीर्वाद लेकर हर कार्य आपका इस दौरान अच्छे से संपन्न होगा। दोस्तों, आपको बताना चाहेंगे कि काफ़ी दिनों से जो व्यापार और नौकरी में आपको परेशानी हो रही थी, वे अब आपकी दूर हो जाएगी। साथ ही साथ इन राशि के जो लोग सिंगल हैं, उनके वैवाहिक जीवन में अब खुशियां आएंगी। संतान पक्ष की ओर से कोई बड़ी खुशखबरी आपको प्राप्त हो सकती है। इस दौरान आप अपने इष्ट देव की आराधना ज़रूर करें, आपके सब काम ठीक होंगे। पूर्णिमा की रात खत्म होते ही इन राशि के जातकों के लिए बहुत ही ज़्यादा शुभ अवसर शुरू होने वाली हैं। जी हाँ, खास करके विद्यार्थी वर्ग के लिए यह समय बहुत ही ज़्यादा लकी रहने वाला है। इन्हें इनके करियर में सफलता अवश्य प्राप्त होगी और उन्नति भी मिलेगी। आने वाला समय आपके जीवन का सबसे सुनहरा समय साबित होगा। आमदनी के नए स्रोत आपको उपलब्ध होंगे। धन संबंधित परेशानियां भी आपकी दूर होंगी। नौकरी के क्षेत्र में चल रहा प्रयास आपका सफल रहेगा। दोस्तों, यह महासंयोग से दोस्तों बता दें कि इस पूर्णिमा के महासंयोग से आप लोगों की अब सारे दुख, कष्ट और परेशानियां भगवान शनिदेव स्वयं दूर करेंगे। इसके अलावा जो लोग नौकरी की तलाश में दर दर भटक रहे थे, जो लोग काबिलियत होने के बाद भी बेरोज़गार बैठे थे, इसके अलावा जो लोग नौकरी की तलाश में भटक रही हैं, उन्हें इस दौरान नौकरी अवश्य मिल जाएगी। इसके साथ ही साथ पैसों से संबंधित सभी मुश्किलें भी आपकी ख़त्म होंगी। बस आप इस बात का ध्यान रखें कि किसी भी काम को करने में आपको जल्दबाजी और हड़बड़बाजी नहीं करनी है। जो भी काम आप करें सोच विचार कर ही करें। दोस्तों, अब चलिए आपको बता देते हैं कि आखिर ये भाग्यशाली राशियां कौन सी हैं जिनकी हम यहाँ पर बात कर रहे हैं। तो आपको बता दें कि यह राशियां हैं मेष राशि, कन्या राशि, सिंह राशि, मीन राशि, कुंभ राशि, मिथुन राशि और तुला राशि। दोस्तों, आपसे अनुरोध है कि आप कमेंट सेक्शन में सच्चे दिल से जय माँ लक्ष्मी ज़रूर लिख दें और वीडियो को लाइक और शेयर अवश्य कर दें।